आज की वीडियो में सभी causative verbs सीखेंगे। आज के बाद causative verbs आपको कभी कंफ्यूज नहीं करेगा। गाइस सबसे पहले समझिए कि causative verbs आखिर होता क्या है, कौन-कौन से होते हैं। होता है guys get, make, let, have और हेल्प। ये टोटल आपके पांच होते हैं। अब बात ये होता है कि causative verbs आखिर यूज करते कैसे हैं और क्यों यूज करते हैं। गाइस causative verbs जो है ये बताता है कि कोई काम आप करते नहीं है। अगर आप करते हैं तब तो सिंपली आप लिख देते हैं, लेकिन आप यहाँ पर कोई काम करते नहीं बल्कि करवाते हैं। काम आप करते नहीं बल्कि जब आप काम करवाते हैं तो उस समय आपको जरूरत पड़ जाता है causative verbs का, जो कि इस प्रकार से है गेट, मेक, लेट, have और help. With examples in Hindi आप लोग सारी चीजें समझेंगे, so don't worry about this because I am gonna make you understand every concept in this video. अब समझिए यहाँ पर कि सबसे पहले हमको समझना है गेट का यूज, कि गेट का यूज हम लोग कहाँ पर करते हैं। सबसे पहले समझिए गेट का यूज हम एक्टिव में जानेंगे, it means कि टेंस के अकॉर्डिंग हम इसको यूज करेंगे। अब उसके बाद समझिए कि गेट का यूज हम करते किस लिए हैं। इसका यूज करते हैं टू कन्विंस समवन, मतलब किसी को आप कन्विंस करते हैं टू do something, कुछ करने के लिए। आप समझना है कि इसका फॉर्मूला क्या होगा बनाने के लिए। फॉर्मूला हो जाएगा आपका सबसे पहले सब्जेक्ट हो जाएगा, उसके बाद आपका गेट हो जाएगा। अब ये जो गेट है ये गेट आपका मेन वर्ब की तरह काम करता है और ये आपका टेंस के अकॉर्डिंग ये सेंस हो जाएगा। गेट कभी गोट हो जाएगा, कभी गेटिंग हो जाएगा, कभी गेट्स हो जाएगा, इस प्रकार से ये आपका सेंस होते रहेगा। उसके बाद आपका एक ऑब्जेक्ट आ जाएगा, इसके तुरंत बाद आपको टू we one लिखना है इन्फिनेटिव के रूप में और इसकी, इसके तुरंत बाद फिर अगेन आपका एक ऑब्जेक्ट आ जाएगा। अब समझिए एग्जाम्पल के साथ। एग्जाम्पल इस प्रकार से, उसने रवि से क्रिकेट खिलवाया, it means खेला नहीं, कोई काम करवाया, काम करवाया। अगर आप गेट का यूज कर रहे हैं तो आप ये बता रहे हैं कि आपने उसे कन्विंस किया है, तो हो जाएगा he got Ravi to play cricket. Example से आपको समझ में आ रहा है। अगर आपको यहाँ पर कंफ्यूज हो रहा है तो कंफ्यूजन हो रहा है तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि स्ट्रक्चर आपको मिलाना है कि सबसे पहले ही यहाँ पर आपका सब्जेक्ट हो गया, गेट आपका टेंस के अकॉर्डिंग चेंज हो गया गोट में, ऑब्जेक्ट आपका यहाँ पर रवि हो गया, टू we one आपका टू प्ले हो गया और ऑब्जेक्ट में फिर आपका अगेन यहाँ पर आपका एक क्रिकेट हो गया। इसी प्रकार से आप समझ सकते हैं। इसी प्रकार से और भी एग्जाम्पल्स हैं कि तुम मुझसे अपना काम करवा रहे हो, इसका मतलब ये कि तुमने मुझसे कन्विंस किया और उसके बाद तुम मुझसे काम करवा रहे हो। कैसे हो जाएगा कि you are getting me to do your work. देखिए you are getting, यहाँ पर गेटिंग आपका टेंस के अकॉर्डिंग सेंस हो गया। इस पर से समझ सकते हैं कि मैं राहुल से सब्जी खरीदवाऊंगा, इसका मतलब है कि मैं राहुल को कन्विंस करूंगा, then after उससे सब्जी खरीदवाऊंगा। तो हो जाएगा कि I will get Rahul to buy vegetables, इस पर से बोल सकते हैं। इस पर से मैंने रवि से इस रूम को साफ करवाया, इसका मतलब है कि रवि को मैंने पैसे नहीं दिया रूम, रूम साफ करने के लिए, मैंने उससे कन्विंस किया कि रूम गंदे हैं और भी बहुत सारी बातें बताई, उसके बाद उसने रूम साफ किया, मतलब मैंने उससे रूम साफ करवाया। हो जाएगा कि I got Ravi to clean this room. इस पर से काफी से सेंटेंसेस इजिली आप बना सकते हैं because of this rule.
अगला यूज समझते हैं हम लोग मेक का, और मेक का भी यूज हम लोग सबसे पहले एक्टिव में जानेंगे, देन आफ्टर हम सभी का यूज पैसिव में भी समझने वाले हैं। अब समझना ये कि इसका यूज हम करते क्यों, इसका यूज करते हैं हम टू फोर्स समवन, मतलब किसी को आप फोर्सली बोलते हैं, जबरदस्ती बोलते हैं कि कोई काम करने के लिए, कोई काम करने के लिए आप किसी को फोर्स करते हैं तो उस समय आप वहां पर मेक का यूज इजिली कर पाते हैं। अब समझना है कि इसका एग्जाम्पल क्या होगा। एग्जाम्पल से पहले आपको स्ट्रक्चर समझना है। स्ट्रक्चर हो जाएगा आपका सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद आपका मेक, ये मेक आपका टेंस के अकॉर्डिंग सेंस होगा, उसके बाद आपका हो जाएगा ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद यहाँ पर आपका वो सिर्फ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा, उसके बाद आपका एक ऑब्जेक्ट। फॉर एग्जाम्पल समझिए कि उसने अपने बच्चे को नहलाई, उसने अपने बच्चे को नहलाई मतलब फोर्सली नहलाई, बच्चे नहाना नहीं चाहते, तो जगह उसने अपने बच्चे को नहलाई ठंड के दिनों में तो बात की जा रही है अभी के समय, तो जगह she made her children take a bath. देखिए सी मेड, यहाँ पर मेड आपका टेंस का अकॉर्डिंग समझेगा क्योंकि सेंटेंस आपका पास्ट इंडेफिनिट टेंस में है। हर चिल्ड्रन यहाँ पर आपका एक ऑब्जेक्ट हो गया, उसके बाद आपका टेक आपका वर्क का फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट में यहाँ पर आपका बात लिखा हुआ है। इसी प्रकार से राहुल काम करवा रहा है, राहुल मतलब फोर्सली किसी से काम करवा रहा है, नाम नहीं दिया है, तो आप बोल सकते हैं कि Rahul is making the work do, Rahul is making the work do, इस पर से आप बोल सकते हैं। बहुत ही इजी वे में गाइस, क्योंकि आप यहाँ पर बता रहे हैं फोर्सली कोई काम आप करवा रहे हैं किसी से। इसी बात से मैं आप लोगों से अंग्रेजी बुलवाऊंगा, इसका मतलब ये कि मैं आप लोगों से अंग्रेजी फोर्सली बुलवाऊंगा if you watch my videos. इसी बात समझ सकते हैं I will make you speak English. ये बहुत ही इजी लगता है कि I will make you speak English, I make you laugh. इस पर से फोर्सली जब आप कोई काम करवाते हैं, जब आपका मन ना हो फिर भी मैं आपसे कोई काम करवाऊं तो वो फोर्सली हो जाता है, फोर्स देकर हो जाता है, फिर आप वहां पर मेक का यूज इजिली करते हैं। जैसे कि मैं सबको हंसाता हूँ, मतलब कि सबको हंसाता हूँ, इसका मतलब ये कि सबको हंसना नहीं चाह रहा है, लेकिन फिर भी मैं हंसाना चाहता हूँ और मैं हंसा रहा हूँ या फिर हंसाता हूँ। हो जाएगा I make everybody, मतलब सबको, लाफ मीन्स हंसाना। यहाँ पर आपका वर्क का फर्स्ट फॉर्म आएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं आई मेक एवरीबॉडी लाफ। इस पर से एवरीबॉडी आप यहाँ पर इजिली इसे सेंटेंस को बना सकते हैं। इसी प्रकार से गाइस अगला यूज समझते हैं गेट का, जहां पर आप समझेंगे पैसिव में। इसका मतलब ये कि आपको गेट का यूज दोनों तरह से सीखना है, पहला आपको टेंस के अकॉर्डिंग और दूसरा आपको वॉइस के अकॉर्डिंग। अगर आप दोनों तरीके से सीख लेंगे गाइस तो फिर आप कंफ्यूज कभी कर नहीं सकते और आपको रियल यूज पता हो जाएगा कि आखिर इसका यूज हमको रियली करना कहाँ चाहिए और किस लिए करना चाहिए। गाइस इसको आप यूज करते हैं वही फोर्स का, सॉरी कन्विंस करने के लिए, कोई काम करने के लिए किसी को आप कन्विंस करते हैं। इसी बार से इसका स्ट्रक्चर हो जाता है सब्जेक्ट गेट, आपका गेट आपका टेंस के अकॉर्डिंग सेंस हो जाएगा। उसके बाद आपका टेंस मतलब कि वॉइस जैसा भी होगा, ये गेट आपका ऑलवेज सेंस होते रहेगा।
उसके बाद आपका हो जाएगा क्या, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म। गाइस ये आपका वॉइस जो है, वॉइस के अकॉर्डिंग मतलब पैसिव में इसका यूज इसलिए हो जाता है क्योंकि आप यहाँ पर इसका यूज वर्ब का थर्ड फॉर्म में करते हैं और यहाँ पर वर्ब का थर्ड फॉर्म ऐसा आप जनरली अलाउ नहीं करते हैं, लेकिन यहाँ पर वर्ब का थर्ड फॉर्म इजिली यहाँ पर हो जाता है। एग्जाम्पल से आपको समझ आएगा कि कैसे हो जाएगा। एग्जाम्पल समझिए, जैसे कि मैंने एक पत्र लिखवाया, ऐसे सेंटेंस आपका पास्ट में है और सेंटेंस में आपको गेट का गोट हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, I got a letter written. यहाँ पर रिटन आपका थर्ड फॉर्म है, इससे थर्ड फॉर्म को देखकर यहाँ पर ऐसे पैसिव में माना जाता है। इसका मतलब ये कि आपका वॉइस के अकॉर्डिंग माना जाता है, लेकिन वॉइस में इसका सारा रूल यहाँ पर काम नहीं करता, लेकिन यहाँ पर आपको समझना है कि कैसे यहाँ पर क्या जा रहा है। इसी प्रकार से मैंने एक किताब खरीदवाया, हो जाएगा I got a book bought. यहाँ पर बॉट आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म है, किसका वर्ब का थर्ड फॉर्म है, तो बाय का वर्ब का थर्ड फॉर्म है। इसी प्रकार से मैंने उससे अंग्रेजी बुलवाया, इसका मतलब ये कि मैंने उसे कन्विंस किया। जैसे मैंने गेट का यूज किया, इसका मतलब सीधी सी बात है कि वहां पर आप समझ रहे हैं कि यहाँ पर कन्विंस होने की बातें की जा रही है। हो जाएगा, हो जाएगा I got English spoken by him, उससे मतलब उसके द्वारा। आप यहाँ पर देख रहे हैं कि उससे या उसके द्वारा जब नाम आए तो पैसिव वॉइस में आप क्या करते हैं, बाय के साथ आप उ-, उस ऑब्जेक्ट को लिख देते हैं। इसका मतलब एक ऑब्जेक्ट को आप समझ सकते हैं कि बाय के साथ आप सब्जेक्ट को लिखते हैं, जो कि एक्टिव सेंटेंस का ये सब्जेक्ट होता है, लेकिन पैसिव में ये आपका ऑब्जेक्ट बन जाता है। इसी प्रकार से काफी सारे सेंटेंसेस आप इजीली बना सकते हैं। अगला यूज समझते हैं मेक का, जिससे आप समझेंगे पैसिव में इसका यूज कैसे करना है। सेम चीज इसका यूज फोर्स करने के लिए आप किसी को करते हैं और कोई काम करने के लिए। जैसे कि आपका स्ट्रक्चर इसका जो होगा ये थोड़ा सा डिफरेंट होगा। जैसे कि आपका हो जाएगा सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद आपका is am are present time में, वॉज और वर पास्ट टाइम में, और उसके बाद आपका फ्यूचर की अगर बात की जा रही हो तो आप वहां पर will be का यूज कर लेंगे। अगर फ्यूचर की बातें होगी तो will be is am are present में, वॉज वर पास्ट में और will be future में। उसके बाद आपका यहाँ पर मेड आ जाएगा और मेड के बाद तुरंत आपका यहाँ पर टू we one आएगा। आप समझते हैं कि सेंटेंस कैसे बनाया जाएगा, एग्जाम्पल से समझना है। एग्जाम्पल है कि मैंने मुझे हंसाया गया, मुझे हंसाया गया, इसका मतलब ये पहले था कि मैं सबको हंसाता हूँ, यहाँ पर है कि मुझे ही हंसाया गया, इसका मतलब ये कि सब्जेक्ट पर ही इफेक्ट पड़ रहा है। तो यहाँ पर हो जाएगा I was made to laugh, I was made to laugh. स्पष्ट हो गया कि उसे बाजार भेजा गया, इसका मतलब कि ये सभी काम किसी के द्वारा किया गया है और फोर्सली किया गया है, फोर्सली करवाया गया है। तो जगह यहाँ पर क्या कि he was made to send to market. इस प्रकार से काफी से सेंटेंसेस इसलिए बनाए जा सकते हैं। इस प्रकार से मुझसे काम करवाया गया, मतलब किसी ने मुझसे जबरदस्ती काम करवाया, हो जाएगा कि I was made to work, मुझसे काम करवाया गया।
उससे एक पत्र लिखवाया जाता है, ये प्रेजेंट टेंस में है, इंडेफिनिट के, उस जगह he is made to write a letter. यहाँ पर देखिए जाता है, यहाँ पर आप समझना है कि जाता तो है, लेकिन यह सेंटेंस आपका पैसिव में किया जा रहा है, यहाँ पर और आपको जाता है जाती है से कोई मतलब नहीं है। मतलब ये कि आपका यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट ये है कि उससे एक पत्र लिखवाया जाता है, कोई काम किया जाता है और यहाँ पर फोर्सली किया जाता है। आप यहाँ पर किसका यूज करेंगे, मेक का यूज करेंगे एज अ causative verb, तो यहाँ पर आपको उसका रूल फॉलो करना पड़ेगा। ऐसे प्रकार से हम समझते हैं सबसे पहले अगला हैव का यूज जो कि आप करते हैं, इसका यूज कि to assign someone to do something, मतलब कि किसी से कोई काम करवाना और साथ ही रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ करवाना, उसको जिम्मेदारी देकर कोई काम करवाना। इस प्रकार से आप काम करवाते हैं, इस प्रकार से आप सेंटेंस में यूज करते हैं हैव को। चलिए समझते हैं कि इसका यूज कैसे करते हैं। गाइस आप जब भी हैव का यूज करके बताते हैं तो आप वहां पर क्या करते हैं, किसी को आप पे करते हैं, मतलब पैसे आप देकर कोई काम करवाते हैं या फिर आप उसे इंस्ट्रक्ट करते हैं, आप उसे इंस्ट्रक्ट करते हैं या फिर आप उसे क्या करते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी देकर कोई काम करवाते हैं। तीनों में से कोई कंडीशन अगर आता है उस समय आप हैव का इजीली यूज करते हैं। समझना है कि इसका स्ट्रक्चर हो जाता है सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद आपको लगाना है हैव, ये हैव आपका टेंस के अकॉर्डिंग सेंस हो जाएगा। उसके बाद आपका हो जाएगा ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, लास्ट में फिर आपका एक ऑब्जेक्ट हो जाएगा। एग्जाम्पल समझिए जैसे कि वह बैठक का प्रबंध करवा रहा है, वो बैठक, बैठक का प्रबंध करवा रहा है, इसका मतलब ये कि उसके पास ये क्या है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो बैठक का प्रबंध करवा रहा है। हो जाएगा he is having the meeting arrange. यहाँ पर अरेंज आपका क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, जिसके ही इज हैविंग टेंस के अकॉर्डिंग हो गया, having the meeting, meeting object हो गया, इसको बाद आपका अरेंज यहाँ पर आपका वर्ब है जो कि यहाँ पर आपका प्रबंध करने के लिए आया हुआ है। इसी प्रकार से प्रिया एक किताब खरीदवाएगी, इसका मतलब ये वो क्या करेगी, एक निर्देश देगी कि वो किताब खरीदवाएगी, ऐसा करना है, वहां पर आप इसका यूज करते हैं। या फिर आप समझ सकते हैं कि किताब खरीदवाएगी अगर तो वो पैसे का क्या करेगी, वो पैसे जो बुक खरीदने के लिए लगेंगे वो उसे वो पे करेगी। हो जाएगा क्या, Priya will have a book by, यहाँ पर आप बोल सकते हैं बाय आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है जो कि ऑब्जेक्ट के बाद आएगा। इस बार से राहुल मेरा कार मैकेनिक से रिपेयर करवाया, हो जाएगा कि Rahul had a mechanic repair my car. यहाँ पर समझेगा रिपेयर अगर मैकेनिक करेंगे तो मैकेनिक अगर रिपेयर करेंगे गाइस तो यहाँ पर वो तो पैसे तो लेंगे ना, तो मुझे उसके लिए पे करना पड़ेगा। और अगर हम पे करते हैं पैसे, कोई काम अगर करवाते हैं और उससे पे करते हैं तो वहां पर हम हैव का यूज इजिली कर पाते हैं। तो कंफ्यूजन कुछ भी नहीं है। इस बार से मैंने अपना बाल कटवाया, आप समझिए यहाँ पर अगर मैं बाल अपना कटवाता हूँ तो मुझे पैसे तो देने होंगे, बिना पैसे के तो करेंगे नहीं। यहाँ पर आपको क्या यूज करना होगा, हैव। हो जाएगा I had my hair cut, मैंने अपना बाल कटवाया। हैव का आपका क्या यहाँ पर हैड हो गया क्योंकि सेंटेंस आपका पास्ट टेंस में है।
ऐसे प्रकार से गाइस अगला यूज समझते हैं आप कहाँ पर यूज कर सकते हैं क्या क्या। अब यहाँ पर समझिए आप यहाँ पर गेट और हैव दोनों को एक दूसरे जगह पर आप यूज कर सकते हैं, ये दोनों को एक दूसरे जगह पर आप यूज कर सकते हैं, क्योंकि गाइस कभी-कभी क्या होता है कि गेट और हैव एक ही सेंस में यूज किया जाता है। जैसे कि आप समझ सकते हैं इसका स्ट्रक्चर आप समझते हैं कि गेट वाला क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट गेट ऑब्जेक्ट वर्ब का थर्ड फॉर्म। इसी प्रकार से हो जाएगा आपका हैव का subject have object verb first form object. Example समझिए, जैसे हो जाएगा कि मैंने अपना बाल कटवाया, तो आप सिंपली इसे किससे बनाते हैं, हैव से बनाते हैं, क्योंकि आप पैसे पे करते हैं। लेकिन क्या होता है कि हम लोग अपने स्पीकिंग में हम लोग क्या करते हैं कि गेट से भी सेंटेंस बना लेते हैं। I got my hair cut, मैंने अपना बाल कटवाया, और गेट आपका यहाँ पर करेक्ट भी है। इसी प्रकार से है कि I had my hair cut, यहाँ पर हैव को भी आप यूज कर सकते हैं, हैव का सेकेंड फॉर्म हैड हो जाएगा, जैसे कि गेट का सेकेंड फॉर्म गोट हुआ है। उसने उसे स्कूल भेजवाया, आप यहाँ पर क्या यूज करते हैं, तो आप यहाँ पर यूज करते हैं हैव का, तो आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं गेट का भी यूज कर सकते हैं। उस जगह he got him sent sent to school. आप यहाँ पर समझिएगा, यहाँ पर आपका गोट जैसे यूज हुआ तो यहाँ पर आपका वर्ब का ये थर्ड फॉर्म है, जिस प्रकार से यहाँ पर यहाँ ये भी आपका वर्ब का थर्ड फॉर्म है, लेकिन ये पता इसलिए नहीं चला क्योंकि कट फर्स्ट फॉर्म होता है, सेकेंड फॉर्म कट होता है और थर्ड फॉर्म भी कट ही होता है। तीनों फॉर्म सेम होता है, इसलिए कंफ्यूज कर सकते हैं कि आखिर फर्स्ट फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म है। लेकिन आपको यहाँ पर समझना कि गेट अगर लगा हुआ है तो इसके बाद आपका वर्ब अगर आएगा तो वो आपका थर्ड फॉर्म में आएगा। इसी प्रकार से he had him send to school, यहाँ पर देखिए आपका यहाँ पर सेंड है जो कि फर्स्ट फॉर्म में है, यहाँ पर सेंड आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म में है। इसी प्रकार से राहुल ने अपना काम करवाया, हो जाएगा Rahul got his work done. यहाँ पर आप बोल सकते हैं Rahul had his work do, do आपका वर्क का फर्स्ट फॉर्म, डन आपका वर्क का थर्ड फॉर्म। इसी प्रकार से गाइस अगला यूज है लेट का, यहाँ पर आप बताते हैं कि इसका यूज आप कोई काम करने देना, मतलब कि किसी को आप अलाउ करते हैं कोई काम करने के लिए, आप वहां पर इसका यूज करते हैं। मतलब to allow someone to do something, किसी को आप अलाउ करते हैं कोई काम करने के लिए। जैसे कि आपको स्ट्रक्चर समझना होगा, हो जाएगा इस बार से सबसे पहले लेट, उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट में आपका नाउन और प्रोनाउन दोनों आएगा, उसके बाद आपका हो जाएगा आपका यहाँ पर आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, जैसे गो स्पीक इस पर से। इस बार से एग्जांपल समझिए, जैसे कि राहुल को अंदर जाने दो, हो जाएगा क्या लेट सबसे पहले, उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट जो कि नाउन है, उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म जो कि जाना आपका वर्ब है, कहाँ स्कूल, तो स्कूल के लिए आप यहाँ पर देंगे स्कूल देंगे। अगर घर है तो घर के लिए आप यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर आप हाउस इजिली लिख देंगे कि let Rahul go to house. इसी बार से प्रिया को एक पेन लेने दो, let Priya take a pen, इस बार से इसलिए आप कर देंगे। इस बार से मुझे बाहर जाने दो, लेट मी गो आउटसाइड या फिर लेट मी गो आउट।
इसी बार से उसे यहाँ बैठने दो, हो जाएगा क्या, उसे यहाँ बैठने दो, हो जाएगा let him sit here, let him sit here. इस बार से आप काफी से सेंटेंसेस इजीली बना सकते हैं लेट की मदद से। स्ट्रक्चर आपको देखना है, स्ट्रक्चर आपको बहुत ही सिंपल है, इससे आप सेंटेंस इजीली बना सकते हैं। इसी प्रकार से गाइस अगला यूज समझते हैं लेट का ही, लेकिन इसका यूज हम करेंगे टेंस में। कैसे करेंगे, एग्जांपल समझिए, जैसे कि आपका जो सबसे पहले सब्जेक्ट हो जाएगा let object first form object. For example समझिए कि आपका हो जाएगा उसने मुझे घर जाने दिया, हो जाएगा क्या, he let me go to house. यहाँ पर लेट आपका ये वर्ब का सेकेंड फॉर्म है क्योंकि सेंटेंस आपका पास्ट इंडेफिनिट टेंस में है। इस बार से राहुल ने उसे कार चलाने दिया, Rahul let him drive a car. यहाँ पर फिर से आपका लेट यहाँ पर आपका वर्ब का सेकेंड फॉर्म में है क्योंकि लेट का फर्स्ट फॉर्म भी लेट, सेकेंड फॉर्म भी लेट और थर्ड फॉर्म भी लेट, ये तीनों फॉर्म आपका सेम होता है, इसलिए कंफ्यूज कर सकते हैं कुछ लोग, लेकिन यहाँ पर आपको समझना है कि टेंस किस प्रकार से लिखा हुआ है। इस बार से मैंने उसे अंदर आने दिया, हो जाएगा I let him come in, I let him come in मतलब मैंने उसे अंदर आने दिया। इसी प्रकार से गाइस अगला यूज समझते हैं हेल्प का, जिसमें आप बताते हैं कि टू हेल्प या फिर assign someone to do something, किसी को आप हेल्प करते हैं, किसी को आप मदद करते हैं, उस सेंस में आप हेल्प का यूज करते हैं। अब समझना ये होगा कि कैसे हम इसका स्ट्रक्चर समझे। स्ट्रक्चर हो जाएगा सबसे पहले सब्जेक्ट हैव ऑब्जेक्ट, उसके बाद आपको लगेगा टू वी वन और लास्ट में आपको ऑब्जेक्ट लगाना है। एग्जाम्पल समझिएगा, जैसे उसने कंप्यूटर ठीक करने में मेरा मदद किया, मेरा मदद किया कोई काम करने में, तो कंप्यूटर ठीक करने में हो जाएगा कि ही हेल्प्ड मी, उसने मेरा मदद किया to fix the computer, computer ठीक करने में। मैंने उसका कार खरीदने के लिए मदद कर रहा हूँ, मतलब कि मैं उसका कार खरीदने के लिए मदद कर रहा हूँ, हो जाएगा आई एम हेल्पिंग हिम, मैं उसका मदद कर रहा हूँ कार खरीदने के लिए, to buy a car, to purchase a car, इस पर आप इसलिए बोल सकते हैं। इस बार से मैं राहुल से मिलने में आपका मदद करूंगा, हो जाएगा I will help you, I will help you to meet Rahul, मैं राहुल से मिलने में आपका मदद करूंगा, इस पर से बोलते हैं। इस बार से वह पत्र लिखने में मेरा मदद करेगा, हो जाएगा he will help me to write a letter. इस पर से काफी से सेंटेंसेस इजीली आप बना सकते हैं with the help of use help. इस पर से आप बना सकते हैं, बहुत सारे सेंटेंसेस बन सकते हैं गाइस जो कि इजीली आप बना सकते हैं। सो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, that's all for today.